नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में ओपो रिनो 6 प्रो 5G वर्सस गूगल पिक्सल 6A 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो 6 प्रो 5G में 6.3 इंच जबकी पिक्सल 6A 5G में 5.99 इंच की लेंथ मिलती है जोकी 6 प्रो 5G से कम है Width की बात करें तो 6 Pro 5G में 2.88 इंच जब की Pixel 6a 5G में 2.83 इंच की Width मिलती है जोकी 6 Pro 5G से कम है बात करें थिकनेस की तो 6 Pro 5G में 0.3 इंच जब की Pixel 6a 5G में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी 6 Pro 5G से ज्यादा है अब बात करते हैं weight की तो 6 Pro 5G में 177 grams जबकि Pixel 6a 5G में 178 grams का weight देखने को मिलता है जो की same जैसा ही है तो चलिए अब हम display को compare करते हैं Display type की बात करें तो 6 Pro 5G में AMOLED जबकि Pixel 6a 5G में OLED की display मिलती है Aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है Display size की बात करें तो 6 Pro 5G में 6.55 inches जबकि Pixel 6a 5G में 6.1 inches मिलती है Display resolution दोनों phone में same ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to body ratio 6 Pro 5G में 88.56 जबकि Pixel 6a 5G में 82.2 एक प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो 6 Pro 5G में 402 प्रति इंच जबकि Pixel 6a 5G में 431 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशताएं की जो की mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें man camera की तो 6 Pro 5G में 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखर में mono camera देखने को मिलता है और Pixel 6a 5G की बात करें तो इसमें 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखर में ultra wide angle camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो दोनों phone में 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो दोनों phone में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है अई अब बात करते है hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो 6 Pro 5G में Mali G77 MC9 जबकी Pixel 6a 5G में Mali G78 MP20 मिलता है चिप सेट की बात करें तो 6 Pro 5G में MediaTek Dimensity 1200 MT6893 और Pixel 6a 5G में Google Tensor मिलता है बात करें RAM की तो 6 Pro 5G में 12 GB जबकी Pixel 6a 5G में 6 GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो 6 Pro 5G में 256 GB जबकी Pixel 6a 5G में 128 GB storage मिलती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system की बात करें तो 6 Pro 5G में Android V11 जबकी Pixel 6a 5G में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी 6 Pro 5G में 4500 mAh जबकी Pixel 6a 5G में 4306 mAh देखने को मिलती है अहीं अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो 6 Pro 5G में 2 colors जबकी Pixel 6a 5G में 3 colors option मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें price की तो 6 Pro 5G 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 49,680 rupis में मिल जाता है और बात करें Pixel 6a 5G की तो वो 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 49,999 rupis में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं prons and bonds यानि की फाइदे और नुकसान की तो Oppo Reno 6 Pro 5G में 7 फाइदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है जबकी बात करें Google Pixel 6a 5G की तो उसमें 7 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Pixel 6a 5G आगे है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में 6 Pro 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Google Pixel 6 5G है दूसरा Realme GT 2 Pro 5G है तीसरा OnePlus 9 2 Packman एडिशन है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Vivo V23 Pro 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना